Good morning dear students, I am your Hindi teacher from Smart Indian Model School. Students, ये आपकी हिंदी की क्लास है और हिंदी में हम आज न्यू चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है पहले मैं पहले मैं। तो बच्चों, जैसा कि इस चैप्टर का नाम है वैसे ही ये चैप्टर भी है। अब आप देखिए वीडियो में आपको आपकी हिंदी की बुक दिखाई दे रही है। बुक का नाम तो सब बच्चों को याद हो गया है, है ना, सुनहरी धूप। तो आज हम चैप्टर नाइन स्टार्ट करेंगे और बच्चों ये बहुत अच्छी कहानी है। इसमें क्या है कि खेल जो होते हैं ना वो हम सबको पसंद होते हैं और इसमें क्या होता है कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती है। अब हमें करना क्या चाहिए, लड़ाई ना करके हमें समझदारी दिखानी चाहिए। अब मैं आपको ये कहानी सुना रही हूँ, ध्यान से सुनिए। रविवार का दिन था, यानी संडे का दिन था, सुहावना मौसम था। बच्चों ने क्रिकेट खेलने का मन बनाया। सोना और हीरा दो टीमें बन गईं। दोनों टीमों के ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी तय हो गए। दीपक अंकल एम्पायर बन गए जो क्रिकेट को खिलाते हैं। दोनों टीमें पहले बैटिंग करने के लिए मीन्स बल्लेबाजी करने के लिए जिद करने लगीं। उनमें झगड़ा होने लगा। एम्पायर ने कहा, लड़ने की कोई बात नहीं है, हम सिक्का उछालकर तय कर लेते हैं कि पहले बल्लेबाजी कौन करेगा। ये सिक्का देखो, इसके दो पहलू हैं। मीन्स आप जब सिक्का देखते हैं ना तो उसके दो पहलू होते हैं। शेर वाला पहलू सोना टीम का है और अंक वाला हीरा टीम का है। तो बच्चों यहाँ पे आप क्या सुन रहे हैं कि दो टीम बना दी गई, एक का नाम था सोना और एक का हीरा था। अब दीपक अंकल ने सिक्के को उछाला, अंक वाला पहलू ऊपर आया। उन्होंने कहा पहले हीरा टीम बल्लेबाजी करेगी। अब दूसरी लड़ाई शुरू हुई। हीरा टीम का हर लड़का सबसे पहले बल्लेबाजी करना चाहता था। एम्पायर बोले, ग्यारह लोग एक साथ बल्लेबाजी नहीं कर सकते, तुम लोग एक क्रम बना लो और मेरे पास एक तरीका है। उन्होंने कागज़ की ग्यारह पर्चियाँ बनाई, उन पर एक से ग्यारह तक संख्या लिख दी। फिर लड़कों से कहा, सब एक एक पर्ची उठा लो, जिसके पास जो संख्या आएगी वही उसकी बारी होगी। दीपक अंकल की सूझबूझ से पहले मैं पहले मैं की लड़ाई ख़त्म हो गई और सब बच्चों की बारी तय हो गई। क्रिकेट का जो खेल था ना वो शुरू हो गया। तो बच्चों हमने यहाँ पर क्या सीखा कि हमें कभी भी लड़ाई नहीं करनी चाहिए, ख़ास तौर से खेल में तो ये बहुत होता है।